फ्रेंड्स, अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में इस तरह के सेंटेंस बोलने पड़ते हैं जहां हम कहते हैं दिक्कत होती है या तकलीफ होती है। फ्रेंड्स, शायद ही कोई ऐसा दिन होगा जहां आप इस तरह के sentences ना बोलते हो। कहने का मतलब है फ्रेंड्स कि हमें अपने डेली लाइफ में इस तरह के sentences बहुत ज्यादा बोलना पड़ता है। तो आइए फ्रेंड्स देखें कि इस तरह के sentences को कैसे बोलना है। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि मेरा लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। आइए फ्रेंड्स, आज के लेसन की शुरुआत करते हैं। फ्रेंड्स, हमारा पहला एग्जाम्पल है, मेरे बेटे को अंग्रेजी बोलने में दिक्कत होती है। तो इस तरह का सेंटेंस जहां आप कहते हैं दिक्कत होती है या तकलीफ होती है, आप सबसे पहले लिखेंगे सब्जेक्ट, उसके बाद फाइंड के साथ difficulty, उसके बाद आप इन के साथ Gerund का इस्तेमाल करेंगे। कैसे बोलना है आइए इसे करके देखें। फ्रेंड्स, सबसे पहले आप लिखेंगे सब्जेक्ट, तो आपका सब्जेक्ट है मेरा बेटा, आप लिखेंगे माई सन। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि फाइंड का इस्तेमाल आप Tense के अकॉर्डिंग करेंगे, यानी अगर आपका सेंटेंस प्रेजेंट इंडेफिनिट Tense में है तो आप वर्ब का फर्स्ट फॉर्म या एस फॉर्म का इस्तेमाल करेंगे। अगर आपका सेंटेंस गुजरा हुआ है तो आप सेकेंड फॉर्म का इस्तेमाल करेंगे। यानी आपके सेंटेंस जिस Tense में हो आप फाइंड का वो फॉर्म लिखेंगे। जैसे यहाँ पर आप फाइंड की जगह पर फाइंड्स लिखेंगे, यानी आप एस फॉर्म का इस्तेमाल करेंगे। अब सवाल ये है कि आप एस फॉर्म का इस्तेमाल क्यों करेंगे, यानी यहाँ पर एस क्यों लिखेंगे। तो फ्रेंड्स, इस बात को मैंने पार्ट 6 में शानदार तरीके से सिखाया कि प्रेजेंट इंडेफिनिट Tense क्या है और वर्ब में कब एस या ईएस लगाना चाहिए। उम्मीद करता हूं कि आप वो पार्ट देख चुके हैं और आपको ये बात पता है, तभी आप यहां तक पहुंचे हैं। अगर आप पार्ट 6 अभी तक नहीं देखे हैं तो जरूर देखें ताकि आप इस कंसेप्ट को शानदार तरीके से समझ सकें। मैंने लिखा फाइंड्स, उसके बाद मैं लिखा difficulty, उसके बाद हम इन के साथ Gerund का इस्तेमाल करेंगे। तो मैं लिखूंगा इन, और यहाँ पर हमको एक वर्ब दिखा बोलना, तो हमें इसे Gerund में लिखना है, यानी आईएनजी फॉर्म का इस्तेमाल करना है। मैं लिखूंगा स्पीकिंग और अंग्रेजी यानी इंग्लिश। मेरे बेटे को अंग्रेजी बोलने में दिक्कत होती है तो आप कहेंगे my son finds difficulty in speaking English. आइए फ्रेंड्स इसे ट्रांसलेट करते हैं ताकि आप इस बात को शानदार तरीके से समझ सकें। लिखा है उसे, आप लिखेंगे ही, उसके बाद आप लिखेंगे फाइंड के साथ difficulty, उसके बाद इन के साथ आप Gerund का इस्तेमाल करेंगे। आप लिखेंगे इन, और खाने के लिए होता है टेक, यानी दवा खाने के लिए हम टेक का इस्तेमाल करते हैं, आप लिखेंगे टेकिंग। और अंग्रेजी दवा आप लिखेंगे एलोपैथिक मेडिसिन या आप इंग्लिश मेडिसिन भी लिख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने लिखा he finds difficulty in taking English medicine, यानी उसे अंग्रेजी दवा खाने में तकलीफ होती है।
आइए फ्रेंड्स कुछ और एग्जाम्पल देखते हैं ताकि आप इस कंसेप्ट को शानदार तरीके से समझ सकें। फ्रेंड्स लिखा हुआ है उसे खाना पकाने में दिक्कत हुई, यानी मैंने इस सेंटेंस को पास्ट में लिखा हुआ है ताकि आप समझ सकें कि अगर आपके सेंटेंस पास्ट में हो तो आप उसे कैसे ट्रांसलेट करेंगे। तो इस सेंटेंस के लिए आप लिखेंगे He found difficulty in cooking food, यानी पास्ट टेंस में आप फाइंड का सेकेंड फॉर्म फाउंड का इस्तेमाल करेंगे। आइए फ्रेंड्स दूसरा एग्जांपल देखते हैं। मैंने यहाँ लिखा है मुझे उर्दू बोलने में दिक्कत होती है, तो आप कहेंगे I find difficulty in speaking Urdu. चूंकि ये सेंटेंस प्रेजेंट का है इसलिए मैंने यहाँ पर लिखा फाइंड। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ कि अब आपको ये बात समझ में आ रहा होगा कि अगर आपको कोई ऐसा सेंटेंस मिले जहां पर लिखा हो दिक्कत होती है या तकलीफ होती है तो आप कैसे बोलेंगे। आइए फ्रेंड्स एक एग्जाम्पल और देखते हैं ताकि आप अगर कंफ्यूज हैं तो आपकी कंफ्यूजन खत्म हो सके। फ्रेंड्स अगर लिखा हो मुझे सुबह में नहाने से तकलीफ होती है या मुझे सुबह में नहाने से दिक्कत होती है, तो आप इसे ऐसे बोलेंगे I find difficulty in bathing in the morning. यानी फ्रेंड्स आप सबसे पहले लिखेंगे सब्जेक्ट, उसके बाद फाइंड के साथ डिफिकल्टी, उसके बाद आप इन के साथ Gerund का इस्तेमाल करेंगे। तो उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स कि यह स्ट्रक्चर आपको शानदार तरीके से समझ में आया। फ्रेंड्स अगर वाकई आपने इस स्ट्रक्चर को शानदार तरीके से सीखा तो क्या इस टॉपिक पर 3 sentences आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं? 3 sentences आप कमेंट बॉक्स में लिखे ताकि मैं देख सकूं कि आपने सही सीखा या गलत। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय।